Very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। बिहार में दरोगा की बहाली आने वाली है तो आप तैयार रहिए, क्योंकि हम यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आप लोगों तक पहुंचाने का एक छोटा सा प्रयास कर रहे हैं। आपके कुछ मिनट लेंगे हम लोग इस टेस्ट को आप लोगों तक पहुंचाने में, और ये कुछ मिनट में आप लोग स्कोर कीजिए कि सौ में कितना उत्तर आप लोग कर पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे ये प्रैक्टिस सेट होगा यहाँ पे, और इसको फटाफट हम लोग इसको कवर भी करेंगे। चलिए तो शुरुआत करते हैं, लेकिन हमारे साथ जुड़िए रात को नौ बजे लाइव टेस्ट में, जहां पे आपको डिस्कशन के साथ वीडियो भी दिए जा रहे हैं बिल्कुल फ्री में, और वो सारे वीडियो जो है आपको एप्लीकेशन पे भी देखने को मिल जाएंगे। तो आपको मैं सीधे ले चलता हूं इसके ऑफिशियल अपडेट पे दोस्तों। लेकिन एक छोटी सी अपडेट और है, बिहार में दरोगा की बहाली आ रही है, जिसको लेकर हमने पीडीएफ सेट भी दिया है आपको। बीस प्रैक्टिस टेस्ट ये दिए हैं विथ सॉल्यूशन, यानी कि आपको वहां पे डिस्कशन भी मिलेगा, जीके जीएस और करंट अफेयर का जो भी क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन मिलेगा। प्रीवियस ईयर का पेपर भी इसमें हमने इंक्लूड किया है, तो इसको भी देख लीजिएगा। साथ ही साथ आपको बता दें कि यहाँ पे एक आपको टेस्ट पोर्टल दिखेगा, उसका अलग चार्ज लगेगा, लेकिन उस टेस्ट पोर्टल को ले लीजिएगा, वहां पे आप लोगों को भी फायदा होगा इस टेस्ट को देने में। चलिए शुरुआत करते हैं। जितना ज्यादा पढ़िएगा उतना अभ्यास कीजिएगा, उतना ही जल्दी रिजल्ट भी होगा। चलिए तो पहले प्रश्नों पे लेकर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे हम लोग, और यहाँ पे आंसर आप लोग सभी कोई करेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, तो आज का पहला प्रश्न आपके सामने ये रहा दोस्तों, ये देखिएगा। कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग किस नाम से पुकारते हैं? आंसर आप भी फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिएगा। बिल्कुल, अगर आप उत्तर ए कर रहे हैं यानी कि Sidon is the correct answer, note कर सकते हैं दोस्तों। जी हाँ, A is the correct answer. जो भी छात्र उत्तर कर रहे हैं ए उत्तर कीजिएगा। दूसरा सवाल आपके सामने है दोस्तों, चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? बिल्कुल, अगर आप उत्तर सी कर रहे हैं, चिकित्सा इज द करेक्ट आंसर. ये जो है चिकित्सा का प्रधान ग्रंथ भी कहा गया है, और ये चिकित्सा स्थान पे तीस अध्याय इसमें जोड़े गए थे। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तीन पे आंसर करेंगे। किस मगध सम्राट ने अंग का विलय अपने राज्य में कर लिया था? अंग जो है एक महाजनपद है दोस्तों, याद रखिएगा हमारे सोलह महाजनपद पढ़ने हमें, ठीक है, याद रखेंगे सोलह महाजनपद पढ़ने हैं, जिसमें से अंग भी एक जनपद है। तो मगध सम्राट कौन सा था वो जो कि यहाँ पे आ, अपने में विलय कर लिया था? तो ये था दोस्तों बिंबिसार, ठीक है, नोट कर लीजिएगा यहाँ पर Bimbisara is the correct answer. सवाल नंबर चार, जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे?
बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों Sthulabhadra. A is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर पांच पे चलते हैं दोस्तों, आंसर करिएगा, हर सवाल का जवाब देते रहिएगा नीचे। अशोक के शिलालेख को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? बिल्कुल याद रखिएगा James Prinsep. D is the correct answer, note कर लीजिएगा यहाँ पे। जी हाँ, आपको बता दें कि ये सबसे पहले अठारह सौ सैंतीस से लेकर सैंतीस में, जी हाँ, और कुछ अभिलेखों पर राजा का नाम जो है सम्राट अशोक भी लिखा हुआ था और इन शिलालेखों की खोज जो है सबसे पहले 1750 में किया गया था। ठीक है, 1750 में किया गया था। अब 1750 में फेंथलर ने किया था। ठीक है, किसने किया था? तो फेंथलर ने किया था, ये भी आप लिख लीजिएगा, फेंथलर का नाम याद रखिएगा। सबसे पहले जो है और अठारह सौ सैंतीस में इसको जेम्स प्रिंसेप ने शिलालेखों को पढ़ा भी था, तो इसलिए जेम्स प्रिंसेप को हम लोग जानते हैं। सवाल नंबर छह पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन वह महानतम कुषाण नेता था जो कि बौद्ध बन गया था? बिल्कुल उत्तर कीजिएगा Kanishka is the correct answer. सवाल नंबर सेवन पे चलते हैं। एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है? बिल्कुल ये है दोस्तों भानुगुप्त से। अगर आप उत्तर डी कर रहे हैं तो उत्तर बिल्कुल सही है। एरन जो है दोस्तों मध्य प्रदेश के सागर जिले में विदिशा के निकट एक बेतवा नदी है जहां पे ये निवास किया करता था। वहां से एक अभिलेख भी प्राप्त हुआ है, लगभग वो 510 ईस्वी का ये अभिलेख इनको प्राप्त हुआ जो कि भानुगुप्त से संबंधित है और ये भानुगुप्त ने अभिलेख को आ, कहते हैं इसको। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं आठ पे। हर्ष चरित्र किसके द्वारा लिखी गई थी? बिल्कुल हर्षचरित्र जो है दोस्तों बाणभट्ट के द्वारा लिखी गई थी, तो B is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर नौ पे चलते हैं। काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किसके अभिलेख में मिलता है? Rudraman is the correct answer, note कर लीजिएगा, कठियावाड़ के रुद्रमान के। ठीक है, क्या कीजिएगा? कठियावाड़ के रुद्रमान में। सवाल नंबर चलते हैं दस पे दोस्तों, आंसर करेंगे। गीत गोविंद के रचनाकार जयदेव किसकी सभा में अलंकृत किए करते थे? Lakshman Sen. D is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं ग्यारह पे दोस्तों। चोल शासकों के समय बनी हुई प्रतिमाओं में से सबसे अधिक विख्यात हुई? बिल्कुल नटराज शिव की कांस्य प्रतिमा। D is the correct answer, note कर लीजिएगा। नटराज की मूर्तियां जो कि सब भगवान शिव को समर्पित थी, जो कि ये बहुत ही उत्कृष्ट तरीके से बनाई हुई थी। शिव के दूसरे कई रूप हैं जैसे ब्रह्मा, सप्तमातृका, लक्ष्मी तथा भूदेवी तथा विष्णु और अपने अनुचा अनुचरों के साथ साथ राम और सीता और शैव संत और कालिदास, है ना, करते हुए यहाँ पे कृष्ण की मूर्तियां भी उल्लेखनीय हैं यहाँ पे। यह चोल वंश के शासकों के दौरान ये समकालीन उनके देखे गए थे। तो नटराज शिव की काष्ठ जो है प्रतिमा जो है सबसे यहाँ पे जो है बनी हुई प्रतिमा है जो कि अधिक विख्यात हुई थी। सवाल नंबर चलते हैं बारह पे। तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? जी हाँ, उत्तर कीजिएगा डी, नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक। नोट कर लीजिएगा दोस्तों, नसरुद्दीन महमूद तुगलक, ये आंसर कर लीजिएगा डी। अब ये जो समय काल पूछेगा तो तेरह सौ चौरानवे से लेकर चौदह सौ चौदह तक ये इनका समय काल था। और ये तेरह सौ अंठानवे में थर्टीन नाइन्टी एट में तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया और यह आक्रमण तुगलक वंश के लिए घातक साबित हुआ, तो इसलिए ये तुगलक का उपाधि भी इनको दिया गया दोस्तों आगे चल के। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तेरह पे आंसर करेंगे। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? Babur is the correct answer, note कर लीजिएगा। भारत में मुगल साम्राज्य के संस्थापक जो है बाबर को ही माना जाता है। और यहाँ पे ध्यान रखिएगा, कृष्णदेव जो है दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य के जहाँ पे वहां पे समकालीन थे, तो ये दक्षिण भारत में थे इसलिए इनको उनका समकालीन कहा गया। और बाबर जो है मुगल साम्राज्य का पहला संस्थापक था। यहाँ पे 1526 में ये जो है आया और इब्राहिम लोदी को हराकर यहाँ दिल्ली के गद्दी पर बैठा। सवाल नंबर चलते हैं चौदह पे। किस सूफी सिलसिले की गतिविधियों का मुख्य केंद्र जो है बिहार था? फिरदौसी। बिल्कुल उत्तर सी करेंगे अगर आप उत्तर यहाँ पे करेंगे तो नोट कर लीजिएगा, शेख रुकनुद्दीन। और इसका पूरा नाम अगर देखें तो सुहरावर्दी सिलसिले के काफी प्रसिद्ध अर्जित हुई थी ये कार्रवाई यहाँ की। और आपको बता दें कि प्रमुख संत थे हजरत सफरुद्दीन और ये उनके समकालीन थे फिरदौसी। ठीक, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों पंद्रह पे। मुमताज महल का असली नाम क्या था? जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, Arjumand Bano Begum. A is the correct answer. सवाल नंबर चलते सोलह पे। शिवाजी के अष्टप्रधान का, जी हाँ, जो सदस्य विदेशी मामलों में देखरेख करता था वह कौन था? बिल्कुल Sumant is the correct answer, note कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं सत्रह पे। निम्नलिखित में से किसने मीर कासिम तथा शुजाउद्दौला के साथ मिलकर अंग्रेजी ईस्ट इंडिया पर युद्ध घोषित किया और बाद में बक्सर के युद्ध में अंग्रेज से पराजित हुआ? बिल्कुल याद रखिएगा शाह आलम द्वितीय। D is the correct answer, जो कि मीर कासिम तथा शुजाउद्दौला के साथ मिलकर अंग्रेजी ईस्ट इंडिया पर युद्ध घोषित किया और बाद में बक्सर के युद्ध में अंग्रेज से ये पराजित हुए थे, शाह आलम द्वितीय। सवाल नंबर अठारह पे चलते हैं। The economic history of India के लेखक कौन है? Ramesh Chandra Dutt. B is the correct answer, note कर लीजिएगा यहाँ से। सवाल नंबर उन्नीस पे चलते हैं। भारत में दास प्रथा, देखिए भारत में दास प्रथा कब अवैध घोषित हुआ?
अवैध बोल दिया गया था इसको, यानी कि ये 1843 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने शासन के तहत ही पारित ये अधिनियम आया था दोस्तों, याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 20 पे। किस वायसराय के शासनकाल में पहला फैक्ट्री अधिनियम पारित किया गया? एग्जैक्टली, याद रखेंगे दोस्तों Lord Ripon. C is the correct answer, note कर लीजिएगा। लॉर्ड रिपन ने प्रथम फैक्ट्री अधिनियम जो लाया था 1881 में लाया था दोस्तों, ये ध्यान में रखिएगा। ये अधिनियम का श्रेय दिया जाता है दोस्तों इनको, जिसमें कि बाल रोजगार को विनियमित करने का प्रावधान भी किया गया था इसी अधिनियम के तहत, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं इक्यासी इक्कीस पे। अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिन थे। C is the correct answer, note कर सकते हैं। जी हाँ, लॉर्ड चार्ल्स कैनिन का नाम था। अठारह सौ सत्तावन के दौरान जो है विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। सवाल नंबर चलते हैं बाईस पे दोस्तों। राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए नहीं बनी है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान यह कथन किसका था? तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, और कल इसी चैप्टर से आप लोग का पेड बैच में क्यूज भी होने वाला है, तो यहाँ पे इसको पढ़ के जाइएगा और ऐसे क्वेश्चन वहां पे देखने को मिलेंगे आप लोग को। तो बिल्कुल अगर दादा भाई नौरोजी उत्तर कर रहे हैं तो उत्तर बिल्कुल यहाँ पे सही है, नोट कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं तेईस पे। अभिनव भारत नामक अंग्रेज विरोधी संगठन का स्थापना किसने किया था? B D Savarkar. B is the correct answer. एक एक क्वेश्चन याद रखिएगा, सब कुछ यहाँ पे आप लोग को जो कि एग्जाम के बाद जो है आपको कवर बताऊंगा मैं कि यहाँ यहाँ से क्वेश्चन देखिए देखने को मिले हैं आप लोग को। देखिए सन 1904 में नोट कर सकते हैं, विनायक दामोदर सावरकर और उनके भाई गणेश दामोदर सावरकर द्वारा स्थापित भूमिगत सोसाइटी, जिसको हम लोग सीक्रेट सोसाइटी भी के नाम से जानते थे, जो कि यंग इंडिया सोसाइटी के नाम पे आगे बना, जो कि अभिनव भारत सोसाइटी के नाम से ये जाना जाता है दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 24 पे। कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था, कहां पर स्थापित हुआ था? Lahore is the correct answer, note कर लीजिएगा। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ उनतीस, ट्वेंटी नाइन, ठीक है, याद रखिएगा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन तत्कालीन पंजाब प्रांत की राजधानी थी लाहौर, ठीक है, याद रखेंगे। पूर्ण स्वराज की घोषणा उसी दिन कर दी गई थी। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 25 पे। निम्नलिखित में से अंग्रेज शासक में से समाचार पत्र से प्रतिबंध हटाने का श्रेय किसे जाता है? चार्ल्स मेटकॉफ को जाता है दोस्तों। B is the correct answer, note कर लीजिएगा यहां से। यह और ये 15 सितंबर डेट लिखिएगा, डेट लिखिएगा 1835 में, ठीक है, 15 सितंबर 1835 से लागू हो गया था भारतीय प्रेस में स्वतंत्रता। और उनके आ, आ, उन्होंने प्रसिद्ध प्रेस कानून भी लाया था जिसके माध्यम से स्थानीय प्रेस पर सभी प्रतिबंध को समाप्त कर दिया गया था। किसके द्वारा? चार्ल्स मेटकॉफ, ठीक है, लॉर्ड मेटकॉफ के नाम से जानते थे हम लोग, है ना। तो याद रखेंगे भारतीय प्रेस मुक्तिदाता भी इनको कहते थे, इनका उपनाम है। सवाल नंबर चलते हैं 26 पे। भारतीय संविधान सभा के संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे?
बिल्कुल Pandit Jawaharlal Nehru. D is the correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों यहाँ से। सवाल नंबर सत्ताईस पे चलते हैं। किस वर्ष भारत का एक प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बन गया? सन 1950। D is the correct answer, note कर लीजिएगा। 26 नवंबर, 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास को भारत को पूर्ण संप्रभु लोकतंत्र या गणराज्य बनाने का, और क्योंकि संविधान सभा उस दिन जो है पारित किया गया था, उद्देशिका हम लोग जो है ना प्रियम्बल अथवा प्रस्तावना है ना, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था और अधिनियमित और आत्मा प्रिय किया गया दोस्तों, याद रखेंगे 26 जनवरी 1950 को। तो इसलिए हम लोग उस दिन गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं। सवाल नंबर चलते हैं अट्ठाईस पे दोस्तों, आंसर करेंगे। भारतीय संविधान की संरचना किस प्रकार की है? कुछ एकात्मक और कुछ कठोर है। C is the correct answer, note कर लीजिएगा यहाँ पे। भारतीय संविधान में अगर वर्तमान में बात करेंगे तो कुल 470 अनुच्छेद हो चुके हैं। आर्टिकल कितने हैं और 12 अनुसूचियां हो चुकी हैं, ये याद रखिएगा, है ना। 12 अनुसूचियां हो गई हैं और 25 इसमें भाग हैं, यानी पार्ट यहाँ पे कितने हैं, 25 हैं। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 29 पे। भारत की संसदीय प्रणाली प्रभावित है। भारत की संसदीय प्रणाली प्रभावित है, एग्जैक्टली, उत्तर कीजिएगा इंग्लैंड से। A is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं 30 पे। संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? आर्टिकल 108 पे उत्तर करिएगा, B is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं 31 पे दोस्तों। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है? आर्टिकल 21 के बारे में आप लोगों को बता चुके हैं, ये कार्यपालिका तथा विधायिका का दोनों ही के विरुद्ध ये कार्यरत रहता है। तो याद रखेंगे दोस्तों, आंसर कर लेंगे D is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहाँ पे थर्टी टू पे आंसर करेंगे। समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? आर्टिकल उनचालीस के ए में है दोस्तों, याद रखेंगे यहाँ पे उनचालीस का ए में, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे हमारा बी हो जाएगा। समाज में गरीब और कमजोर वर्गों को मुफ्त में विधिक सहायता, है ना, यानी कि कानूनी सहायता प्रदान करना और सभी के लिए न्याय सुनिश्चित करना, ये जो है आर्टिकल हमें उनचालीस ए में पता है। सवाल नंबर उन्नीस सौ तैंतीस का है कि उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया था, ठीक है। अब उसमें जो है नागरिकों के लिए कितने मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए थे? उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा संविधान में नागरिकों के लिए कितने मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए?
टोटल दस उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों, B is the correct answer. ठीक है, मौलिक कर्तव्यों की सूची को संविधान में शामिल किया गया था, कितने? दस। और आपको बता दें कि फिर अमेंडमेंट जो हुआ था छियासीवा, ठीक है, ये हुआ था 2002 में, इसको संशोधन में एक मौलिक कर्तव्य और जोड़ा गया। और अब भारतीय संविधान कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो ग्यारह है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब पूछेगा तो कितना है? तो ग्यारह है। कब? तो छियासीवा संविधान अमेंडमेंट हुआ था तब के बाद, ये उन्नीस सौ छिहत्तर में जब था तो दस था उस समय। ठीक, सवाल नंबर चलते हैं चौंतीस चौंतीस पे। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा, लोकसभा और राज्यसभा में मतभेद होने पर। B is the correct answer. जितने भी छात्र देख रहे हैं इस वीडियो को, मैं आपको फिर से थोड़ा सा याद दिलाना चाहता हूं कि जो लोग हमारे एप्लीकेशन को नहीं ज्वाइन किए हैं अभी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और वहां से ज्वाइन करने के बाद आपको पीडीएफ मिलेगा। पीडीएफ जो है आपको 20 प्रैक्टिस सेट का दिया गया है विथ डिस्कशन। उस पीडीएफ को आप लोग पढ़िए, अच्छे से टेस्ट लगाइए। साथ ही साथ एक वहां पे मॉक टेस्ट भी दिया गया है, जहां पे 25 मॉक टेस्ट वहां पे सॉल्यूशन के साथ दिया गया है, उसको भी आप लोग ले सकते हैं, उसका भी प्राइस ज़्यादा नहीं है। आप लोग यहाँ पे ये दो काम जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 35 पे। भारतीय संविधान के अनुसार देश के प्रथम नागरिक कौन थे? भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन था? जी हाँ, आंसर कर लीजिएगा दोस्तों ए, राष्ट्रपति। अब आपको बता दें कि आर्टिकल 52 के तहत, है ना, आर्टिकल 52 बावन, है ना, याद रखिए आर्टिकल बावन के तहत कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और राष्ट्रपति को भारत के प्रथम नागरिक के रूप में जाना जाता है क्योंकि यह हमारे देश का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे कर लीजिएगा। जी हाँ, पैंतीस का उत्तर यहाँ पे राष्ट्रपति हो जाएगा। सवाल नंबर छत्तीस पे चलते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति पद पर लगातार दो बार कौन रहे हैं? Doctor S Radhakrishnan. A is the correct answer, note कर लीजिएगा यहां से। सवाल नंबर सैंतीस, लोकसभा के सामान्य अवधि बढ़ाई जा सकती है। अब बताइए इसका आंसर क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ, लोकसभा की सामान्य अवधि बढ़ाई जा सकती है संसद द्वारा पारित अधिनियम के अनुसार। तो उत्तर ए कर लीजिएगा, is the correct answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर अड़तीस पे चलते हैं। भारत में वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में किसी सदन का सदस्य नहीं है, उस मंत्री के पद से मुक्त हो जाना पड़ता है कब तक? छह महीने के बाद। A is the correct answer, note कर लीजिएगा यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं उनचालीस पे दोस्तों, आंसर कर लीजिएगा। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति के कार्य का निर्वहन कौन करता है? बिल्कुल भारत का मुख्य न्यायाधीश करता है दोस्तों, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर निम्नलिखित उच्च न्यायालय में से किसका एकाधिकार है या क्षेत्राधिकार है?
बिल्कुल, Kolkata is the correct answer, note कर लीजिएगा यहाँ से। कोलकाता उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र आता है यहाँ पे, जी हाँ, अंडमान निकोबार पे। सवाल नंबर इकतालीस, भारत के राष्ट्रीय आवास बैंक निम्नलिखित में से किसकी पूर्ण स्वामित्व वाली समानुसंगी के रूप में स्थापित हुआ है? तो भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, इंडियन यानी कि आरबीआई, ठीक है, reserve bank of India, note कर लीजिएगा। आपको बता दें कि यह सहायता संस्था के रूप में जाना गया कब? तो 1988 में, ठीक। और ये जो है दोस्तों आवास संबंधी वित्त व्यवस्था भी और शीर्ष संस्था माना जाए, माना गया, तो ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे उत्तर हम बी करेंगे। इसका हेडक्वार्टर पूछेगा तो हमेशा पूछता ही एग्जाम में, तो याद रखिएगा Mumbai is the correct answer. अभी जो है शक्तिकांत दास जो है, शक्तिकांत दास जो है इसके गवर्नर है। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बयालीस पे, आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वैकल्पिक धन का उदाहरण है? चेक, उत्तर कर सकते हैं, जी हाँ, चेक जो है जिसको हम लोग बॉन्ड पेपर भी कहते हैं, ठीक है, बॉन्ड, बॉन्ड पत्र जो हो जाएगा वो अलग हो जाएगा, ठीक है, और बॉन्ड जो हो जाएगा ये अलग हो जाएगा। तो बॉन्ड पेपर को भी चेक यहाँ पे के रूप में जानते हैं हम, तो चेक उत्तर कर लीजिए, ऑप्शन है ही तो, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं 43 पे, भारतीय हीरा संस्था कहाँ अवस्थित है? Surat is the correct answer, note कर लीजिएगा, इज द राइट आंसर. सवाल नंबर चलते हैं 44 पे दोस्तों, भारतवर्ष का प्रथम हाइडल पावर प्रोजेक्ट कौन सा है? बिल्कुल कर्नाटक में स्थित है, शिवसुंदरम में। आपको मैंने इससे रिलेटेड भी क्यूज करवाए हैं। अगर आप लोग हमारे YT Education के फ्री ग्रुप में नहीं ज्वाइन है तो अभी ज्वाइन होइए वहां पे। ये Telegram चैनल है, Telegram ग्रुप है, ठीक है, जहां पे डेली सुबह 10 बजे करंट अफेयर और Static GK का जो कवर करवाया जा रहा है, इसमें टॉपिक वाइज और चैप्टर वाइज करवाया जा रहा है, ठीक है। और साथ ही साथ इसका आप लोग जो है वोट लेना चाहते हैं, जैसे इस क्यूज का जितना भी क्यूज करवाया गया है, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा आप लोग, ठीक है। और दूसरी चीज यहाँ पे कि ग्यारह बजे जो है फुल मॉक टेस्ट भी आपको करवाए जा रहे हैं, तो उसको भी ध्यान में रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं पैंतालीस पे, निम्नलिखित में से विश्व में सब्जियों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं चीन is the correct answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। चीन की पैदावार बहुत ज्यादा है, सब्जी के मामले में अगर देखें तो उत्पादन का क्षमता जो है लगभग सत्रह दशमलव छह दो मिलियन टन का करता है ये, ठीक है, जहाँ पे 9205 हेक्टेयर में इसकी खेती होती है, सब्जियों की उगाई होती है चाइना में। तो ये उत्तर हो जाएगा is the correct answer. China की करेंसी क्या होती है? तो रेनिनबी होती है दोस्तों, याद रखेंगे। और यहाँ की कैपिटल सिटी तो आपको पता है कि बीजिंग होती है, ठीक है। चलिए आपको बता दें कि शी जिनपिंग जो है एक बार फिर से, मतलब तीसरी बार जो है ये क्या बन गए हैं, यहाँ के राष्ट्रपति बन गए हैं। तो सबसे ज्यादा कार्यकाल इन्हीं का हो गया अब राष्ट्रपति के रूप में। बजट एक लेख पत्र है।
सरकार की राजकोषीय नीति का। C is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ पे। सवाल नंबर चलते हैं सैतालीस पे। भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ था? नोट कर सकते हैं दोस्तों, 31 मार्च 1950 को, नहीं 15 मार्च 1950 को, ठीक है, याद रखेंगे। डेट मैंने बता दिया है, डेट कहीं पूछ लेगा तो याद रखिएगा। सवाल number 48, gilt and gilt edge sorry gilt edge बाजार किससे संबंधित है? तो ये सरकारी प्रतिभूतियों से संबंधित है दोस्तों। C is the correct answer, note कर सकते हैं। प्रतिभूतियां मतलब कि जैसे कि सरकारी और अर्ध सरकारी कुछ विभाग होते हैं, क्रय और विक्रय का कार्य करते हैं, है ना, उसको गिल्ट एज बाजार कहते हैं। सवाल नंबर 49, कर्क रेखा नहीं गुजरती है। बिल्कुल, ये म्यांमार से गुजरती है, बांग्लादेश से और चाइना से गुजरती है, लेकिन नेपाल से नहीं गुजरती है, ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। नेपाल के नए प्रधानमंत्री का नाम क्या है? कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा दोस्तों। जी हाँ, प्रचंड है ना, प्रचंड बन गए हैं नेपाल के नए प्रधानमंत्री। और नेपाल का राजधानी काठमांडू है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 50 पे आंसर करेंगे। अधोलिखित कौन सी चट्टानों में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं? जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं दोस्तों, याद रखिएगा ग्रेनाइट में, ठीक है, ये मृत जीव हो जाते हैं वहां पे, इसलिए तो ये बी उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर चलते हैं इक्यावन पे। फ्यूजियामा किस देश का ज्वालामुखी पर्वत है? बिल्कुल, Japan is the correct answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं बावन पे दोस्तों। पोटवार पठार किस देश में स्थित है? पोटवार पठार किस देश में स्थित है? तो बिल्कुल उत्तर कीजिएगा Pakistan, D is the right answer. Pothar, Potohar भी कहते हैं इसको, लिख लीजिएगा, है ना, पोटोवार या पोटहार पठार के रूप में जाना जाता है। यह अरावली पहाड़ी जो है ना भारत का, उसके उत्तर पूर्वी छोर पर स्थित है और इसका प्रमुख भाग जो है पाकिस्तान का पूर्वोत्तर क्षेत्र कहलाता है। सवाल नंबर चलते हैं तिरपन पे। निम्नलिखित में से कौन सी स्थानीय पवन मध्य यूरोप के पर्वतीय क्षेत्र से युगोस्लाविया के एड्रियाटिक तट की ओर प्रवाहित होती है? इसका नाम है दोस्तों Bora. C is the correct answer, B O R A, Bora. Yugoslavia के एड्रियाटिक तट पर चलने वाली ये एक तरह की ठंडी हवा है, ठीक है, तो वो क्वेश्चन पूछेगा ना, ठंडी पवने है, इसका नाम है दोस्तों बोरा। सवाल नंबर चलते हैं यहाँ पे चौवन पे आंसर करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी झील खारे पानी की झील नहीं है?
बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा, बैकाल झील जो है मीठे पानी का झील है, ठीक है, मीठा पानी का, मीठा पानी का ये झील है बैकाल झील, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं पचपन पे। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी Amazon, C is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ पे। और आपको बता दें कि दक्षिण अमेरिका से होकर बहने वाली ये नदी है, आयतन के हिसाब से देखिएगा तो विश्व की सबसे बड़ी और लंबाई में, लंबाई के हिसाब से दूसरी लंबी नदी है। यह ब्राजील के पेरू, बोलिविया, कोलंबिया और इक्वाडोर से होकर बहती है दोस्तों अमेजन। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों छप्पन पे। लुजोन द्वीप किस देश में स्थित है? तो Philippines is the correct answer, note कर सकते हैं यहाँ से। सवाल नंबर संतावन पे चलते हैं। भारत के कितने राज्य समुद्र के किनारे पर हैं? तो ऐसे तो नौ राज्य हैं दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा, नौ राज्य को छूती है, जैसे कि एक गुजरात हो गया, एक महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, कर्नाटक हो गया, केरल हो गया, तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, ओडिशा हो गया और वेस्ट बंगाल हो गया, ठीक। तो ये नौ राज्य हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा ये। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों अंठावन पे। सतलज और काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? सतलज और काली नदियों के बीच में है Kumaon Himalaya. B is the correct answer, note कर सकते हैं दोस्तों। कुमायूं हिमालय के नाम से जाना जाता है। तीस्ता और दिहांग नदी के बीच स्थित है हिमालय का हिस्से का यह हिस्सा, जो कि असम हिमालय में ये है ये दोस्तों, असम हिमालय के रूप में भी जाना जाता है, ओके। और पंजाब हिमालय जो है सिंधु और सतलज नदियों के बीच में है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिए, कुमायूं जो है आंसर कर लीजिएगा। सवाल नंबर चलते हैं उनसठ पे। कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर गुजरती है? कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर गुजरती है? नाइन का आंसर कीजिएगा Narmada, A is the correct answer. और ताप्ती भी है दोस्तों, है ना, अगर ताप्ती भी ऑप्शन रहता तो इसको भी आप उत्तर करते। ओके सॉरी। सवाल नंबर चलते हैं सिक्सटी पे दोस्तों। टिहरी बांध निम्नलिखित में से किन दो नदियों का संगम पर है? तो भगीरथी और भिलंगना, ठीक है, C is the correct answer, note कर लीजिएगा यहाँ पे। सवाल नंबर इकसठ पे चलते हैं। लोनार झील किस राज्य में स्थित है? उत्तर कीजिएगा सी महाराष्ट्र में है दोस्तों, ये बुल्ढाना जिले में है। कहाँ पे है? तो बुल्ढाना जिले में है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों बासठ पे। दामोदर नदी घाटी परियोजना से लाभान्वित राज्य कौन से हैं? दामोदर घाटी, इसके बारे में भी आपको क्यूज में करवाया है मैंने, है ना। तो वेस्ट बंगाल तो है ही, साथ में झारखंड भी है, ठीक है। झारखंड जो बंगाल और का बॉर्डर है, बराकर नदी इसको अलग करती है, और ये दामोदर घाटी परियोजना है यहाँ पे दोस्तों। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों तिरसठ पे आंसर करेंगे। भारत में वन की ताजा स्थिति के संबंध में रिपोर्ट कौन जारी करता है? भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग करता है, ठीक है।
भारतीय वन संरक्षण विभाग जो कि देहरादून में, ओके ठीक है। B is the correct answer, note कर सकते हैं। सवाल नंबर चलते हैं चौसठ पे, आंसर करेंगे। बल की परिभाषा आती है न्यूटन के गति के पहले नियम से। A is the correct answer. किसी निकाय पर लगने के बाद होने वाली अंतःक्रिया जो कि निकाय की विश्राम है ना की अवस्था या फिर गति की अवस्था को बदलती है अथवा बदलने की कोशिश करती है, वो बल कहलाता है। ठीक है, जो कि हमें गति के प्रथम नियम से, न्यूटन के प्रथम गति नियम से हमें पता चलता है। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? ये इकाई है दोस्तों क्यूसेक जल के बहाव के मापने का। सवाल नंबर चलते हैं 66 पे। दाब बढ़ने से किसी द्रव्य का क्वथनांक बढ़ेगा। B is the correct answer, note कर लीजिएगा यहाँ से। सवाल नंबर चलते हैं 67 पे दोस्तों। ताप गतिकी का प्रथम नियम समानता किससे संबंधित या संबंध मामला है? ऊर्जा के संरक्षण के नियम से यह संबंधित है दोस्तों। B is the correct answer. सवाल नंबर 68, प्रतिध्वनि का कारण क्या है?